साथियों, हमारे देश की पहले की सरकारों में, खास कर विक्रित वैचारिक राजनीती के कारण, दस्तकों से जो हीन भावना और आत्म विश्वात की कमी रही, उसके कारण देश के सामर्थ को हमेशा अंडरेस्टिमेट किया गया, चाहे हमारे हिमालई राज्य हो, विशेश कर पुर्वत्तर के राज्य हो, या फ्रे अन्नमान निकोबार जैसे समुद्री द्वीप शेत्र, इने लेकर ये सोच रहती थी, कि ये तो दूर दराज के दुर्गम और अप्रसंगी किलाके हैं, इस सोच के खारण ऐसे ख्षेत्रों की दसकों तक उपेख्षा हुई, उनके विकास को नजर अंदाज किया गया, अन्नमान निकोबार जीप समुद्री इसका भी साक्षी रहा है, दुनिया में ऐसे कई देश हैं, ऐसे कई विक्सित जीप हैं, जिनका आकार हमारे अन्नमान निकोबार से भी कम है, लेकिन चाहिज सिंगापोर हो, मालदीव हो, सैसेल्स हो, ये देश अपने समसाधनों के सही इस्तिमाल से, तुरियम का एक बहुत बड़ा आकरशन का केंदर बन गए, पुरी दुनिया से लोग इन देशों में परियतन और बिंदेश से जुड़ी संभावनाओं के लिए आते हैं, ऐसी ही सामर्थ भारत के द्वीपों के पाद भी है, हम भी दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं, लेकिन कभी पहले उस पर धान नहीं दिया गया, हाला तो ये थे, कि हमारे यहां कितने द्वीप हैं, कितने टापू हैं, इसका हिसाब किताब तक नहीं रखा गया था, आज देश इस और आगे बढ़ रहा है, अब देश में प्राकृतिक संतुलन और आधुनिक संसाधनों को एक साथ आगे बढ़ाया जा रहा है, हमने सम्मरीन अप्टिकल फाइबर के जरिये अंडमान को तेज इंटरनेट से जोडने का काम शुरू किया, अब अंडमान में भी बाकी देश की तरह ही तेज इंटरनेट पहुंचने लगा है, डिजिटल प्रेमेंट और दूसरी डिजिटल सेवाओं का भी यहां तेजी से विस्तार हो रहा है, इसका भी बड़ा लाब अंडमान आने जाने वाले टूरिस्टों को हो रहा है,